सबसे पहले तो आप लोग तीन गलतियां मेन कर रहे हैं। सबसे पहले कि आप ये जो खाने वाला नमक पिसा हुआ वाला मिला रहे हैं, नंबर एक गलती। नंबर दो गलती कि आप उसे सूखा ही डाल रहे हैं अपने सॉल्यूशन में, अपने प्रोडक्ट के अंदर। तीसरी गलती कि आप उसको ये नहीं देख रहे कि जो आप salt डाल रहे हो, मेन उद्देश्य salt डालने का गाढ़ा करना होता है प्रोडक्ट को। सब ये चाहते हैं कि हमारा प्रोडक्ट गाढ़े से गाढ़ा हो जाए, लेकिन आपको ये नहीं पता कि आपको पीएच कितनी एडजस्ट करनी है ताकि आपको माल जो है आपका गाढ़े से गाढ़ा बने। दोस्तों, आज का वीडियो आज एक ऐसे टॉपिक पर है जिसे आप ज़्यादातर लोग ये सोचते होंगे कि ये भी कोई टॉपिक है बात करने का, ये तो हमें सबको पता है। जब हमने काम शुरू किया था सबसे पहले यही तो सीखा था। आज का टॉपिक रहेगा दोस्तों salt के बारे में, खाने वाला नमक जो आप सभी लोग अपने प्रोडक्ट्स में मिलाते हैं। लेकिन क्या आपको ये पता है कि आपको कितना salt मिलाना है, कैसे मिलाना है, और कम या ज़्यादा अगर आपने कोई फॉर्मूला अपना बदला तो उसमें कम या ज़्यादा कैसे करेंगे। दूसरा, कौन सा नमक इस्तेमाल करना है, और तीसरा ये कि वो नमक काम कैसे कर रहा है आपके प्रोडक्ट में। तो ये सब बातें जानने के लिए आप ये देखते रहिए मेरा वीडियो आखिर तक। आज आप ये सोच तो रहे होंगे कि ये भी कोई बात है, salt के बारे में क्या सुनेंगे, लेकिन आप, मैं यकीन दिलाता हूं कि आप आखिर तक अगर मेरा ये वीडियो देखेंगे तो आपको ज़रूर ये लगेगा कि हाँ, ये चीज़ें तो हमें पता ही नहीं थी और अब हम इनसे अपना माल कुछ ना कुछ तो बेहतर बना ही लेंगे, कुछ ना कुछ हम कॉस्टिंग भी कम कर लेंगे। ये मेरा दावा है। आप नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सचिन कुमार और आप देख रहे हैं मेरा channel chemicalsirji. तो आइए बात करते हैं कि जब आप salt मिलाते हैं तो आप कर क्या रहे हैं। देखिए, जो मैंने फील्ड में देखा है, सबसे पहले तो आप लोग तीन गलतियां मेन कर रहे हैं। सबसे पहले कि आप ये जो खाने वाला नमक पिसा हुआ वाला मिला रहे हैं, नंबर एक गलती। नंबर दो गलती कि आप उसे सूखा ही डाल रहे हैं अपने सॉल्यूशन में, अपने प्रोडक्ट के अंदर। तीसरी गलती कि आप उसको ये नहीं देख रहे कि जो आप salt डाल रहे हो, मेन उद्देश्य salt डालने का गाढ़ा करना होता है प्रोडक्ट को। सब ये चाहते हैं कि हमारा प्रोडक्ट गाढ़े से गाढ़ा हो जाए, लेकिन आपको ये नहीं पता कि आपको पीएच कितनी एडजस्ट करनी है ताकि आपको माल जो है आपका गाढ़े से गाढ़ा बने। पीएच पर भी बहुत कुछ निर्भर है, जिसकी जानकारी आप में से बहुत ज़्यादातर लोगों को नहीं है। तो आज इस वीडियो में हम इन्हीं सब चीज़ों की बातें करेंगे जो आप गलतियां कर रहे हैं कि उनको आप कैसे सुधारेंगे, और जो मैंने पहले बताया कि वो काम कैसे करता है salt, तो आज हम इसी की बात करते हैं। दोस्तों, वीडियो तो आप देख ही रहे हैं, आपको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी अच्छी बातें बता रहा हूँ हर वीडियो में। मेरी कोशिश यही है कि आपका जितना भी प्रोडक्ट है वो अच्छे से अच्छा होता जाए। तो कृपया प्लीज़ Subscribe तो कर लीजिए, एक लाइक कर दीजिए, और कुछ फ़ायदा हो रहा हो तो कमेंट भी डाल दीजिए करिए। कमेंट देख के भी मुझे दिख जाता है कि भाई कितने लोग हमारे इस बात को समझ रहे हैं या मुझे कितनी और सुधार करने की ज़रूरत है। आगे कोई और टॉपिक जिस पर मुझे वीडियो बनाना हो तो वो आपके कमेंट से आइडिया मिल जाता है कि भी प्रैक्टिकली आपको क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं, आप मुझे डालें तो मैं उसके आगे वीडियो बनाऊंगा। चलिए, तो अब आज शुरुआत करते हैं salt की। Salt जो खाने वाला नमक होता है उसको टेबल salt, कॉमन salt जो होता है, N A C L chemically उसको हम बोलते हैं, सोडियम क्लोराइड।
अच्छा दोस्तों, सोडियम क्लोराइड या salt जब हम मिलाते हैं अपने प्रोडक्ट्स में तो उससे ये ज़रूरी नहीं है कि हर एक प्रोडक्ट आपका गाढ़ा हो जाएगा। उसकी कुछ कंडीशंस हैं कि नमक किन किस तरह के प्रोडक्ट्स को गाढ़ा करेगा। उसमें सबसे पहली कंडीशन ये है कि एनायनिक सर्फेक्टेंट जिस भी प्रोडक्ट में होगा उसको ही नमक गाढ़ा करेगा। एनायनिक सर्फेक्टेंट्स कौन से हैं जो आप इस्तेमाल करते हो? आप जो इस्तेमाल करते हो वो हैं acid slurry, S L S, S L E S, इस तरह के जो ये कॉमनली आप यूज़ करते हो ये एनायनिक सर्फेक्टेंट होते हैं। इन्हीं को salt मिलाने से गाढ़ा कर देता है। अब गाढ़ा कैसे कर देता है? जब हम उसमें नमक मिलाते हैं तो जो इसके मॉलिक्यूल्स हैं जो गोल होते हैं वो रोड शेप में हो जाते हैं और वो एक ऐसी प्रक्रिया से गुजरते हैं कि वो गाढ़ा सा हो जाता है। टेक्निकली आप इसमें बहुत ज़्यादा तो केमिकली समझाने में आपको उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, लेकिन इसकी मेन प्रक्रिया ये है। अब उसमें होता क्या कि अगर जैसे कहते हैं भी बहुत सारा नमक डाल दो, बहुत सारा नमक डाल दो, आप सब जानते ही हो कि वो फिर सॉल्यूशन टूट जाता है, बिल्कुल पतला हो जाता है। अब ये जो बिहेवियर है आपके प्रोडक्ट का कि पहले वो गाढ़ा हो रहा है, फिर उसके बाद जैसे ही आपने और एक लिमिट के बाद जैसे भी अगर आप एक ग्राम salt भी डालेंगे वो पतला होना शुरू हो जाएगा। तो इस चीज़ की जानकारी आपको होनी बहुत ज़रूरी है जब आप अपना प्रोडक्ट बनाते हैं। मान लीजिए आपने कोई फार्मूला चेंज कर दिया तो उसके हिसाब से आपको नमक भी चेंज करना पड़ेगा, कोई केमिकल आपने बदल दिया उसके हिसाब से भी नमक चेंज करना पड़ेगा। अब उसको कैसे करेंगे, उसको पहले सैम्पलिंग कर लो एक छोटी सी। और जो ये नमक का बिहेवियर है इसकी स्टडी जो की जाती है, इसकी स्टडी को करने के लिए हमें एक salt कर्व बनाना पड़ता है। Salt कर्व मैं आपको इसमें अभी डिटेल से समझा दूंगा कि salt कर्व में हम ये देखते हैं कि हमारा कितना salt डालने से viscosity कितनी बढ़ रही है और किस लेवल तक जब हम salt को डालते जाएंगे तो उसके बाद कौन सा पॉइंट ऐसा आएगा कि उससे ज़्यादा salt हमारा सॉल्यूशन फिर एब्जॉर्ब नहीं करेगा, उसके बाद वो सॉल्यूशन पतला होता चला जाएगा। और आपने देखा होगा दोस्तों कि viscosity, गाढ़ापन, थिकनेस बढ़ता धीरे धीरे है, लेकिन जैसे ही एक पॉइंट आता है आप उसमें थोड़ा सा भी salt डालेंगे एकदम से पानी जैसा माल हो जाता है, फट जाता है, सेपरेशन हो जाता है, धुंधला हो जाता है। ये सब समस्याएं आपने भी देखी होंगी, आप इसके बारे में भली भांति जानते हैं। तो मैं आपको थोड़ा सा salt कर्व के बारे में बता देता हूँ। देखो दोस्तों, ये मैं आपको बताता हूँ कि salt कर्व क्या होता है। अब जैसे हम इसमें मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें ये इस तरफ है salt की क्वांटिटी और इधर आ जाएगी viscosity, थिकनेस। तो जब आप जैसे जैसे salt मिलाएंगे, अब हमने अगर पहले हमारा माल सपोज यहाँ पर है, हमने इसमें salt मिलाना शुरू किया तो इसकी viscosity ऐसे बढ़ती है धीरे धीरे, जैसे जैसे आप salt मिलाते जाएंगे ये ऐसे बढ़ता जाएगा। एक समय आएगा जब इसकी viscosity में बहुत कम फर्क लगेगा इतने salt के डालने के बाद भी, और यहाँ जब ये पॉइंट आ जाएगा उसके बाद जब आप इसमें salt डालेंगे तो ये आपका जैसे ही आपने Salt डाला, बस ये फिर ऐसे पतला होना शुरू हो जाएगा। तो ये जो कर्व होता है इसको कहते हैं Salt कर्व। तो आपको इसका विशेष ध्यान रखना है कि जब आप इसमें Salt डालेंगे तो ये बढ़ेगा धीरे धीरे, लेकिन गिर जाएगा ये एकदम से। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आप इसमें एक बार एडजस्ट कर लो कि भाई हमारे अगर केमिकल में दो ग्राम, चार ग्राम, पाँच ग्राम, बीस ग्राम, सौ ग्राम आ रहा है तो वो कहाँ तक जा रहा है और कितने के बाद वो पतला होना शुरू हो जाता है। अब जैसे मैं अभी आपको बता रहा था कि भाई जब आप इसमें कुछ केमिकल ऐसे होते हैं जो पतला कर देते हैं, तो मान लो आपने यहाँ तक गाढ़ा करके रखा है, तो वो जब आप जैसे ही उसमें केमिकल ऐड करोगे वो आपको यहाँ पर आ जाएगा आपका सॉल्यूशन, और वो आपका पतला हो जाएगा। तो इसलिए इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखना है। अच्छा, एक नमक डालते हुए हमें एक जो और चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है जिसको हम लोग नहीं ज़्यादा ध्यान रखते, वो है टेम्परेचर। जैसे आपने देखा होगा कि जो गर्मी है, जब गर्मी के दिन होते हैं तो माल अपने आप पतला हो जाता है और सर्दी में माल थोड़ा गाढ़ा हो जाता है। तो सर्दियों में तो जब माल गाढ़ा हो जाता है तो आपको अपना थोड़ा सा नमक कम करना पड़ेगा जिससे वो माल धुंधला ना हो। आपने देखा होगा जब ज़्यादा ठंड होती है तो माल की ट्रांसपेरेंसी ख़त्म हो जाती है, तो आप उसमें थोड़ा सा नमक कम करिए। सर्दियों में आपको कम करना पड़ेगा। अब गर्मियों में माल पतला हो जाता है तो उसका क्या इलाज है? उसका इलाज Salt नहीं है, क्योंकि अगर आप उसमें Salt ज़्यादा और बढ़ा देंगे, अगर आपने मैक्सिमम तक करके ले गए हैं, Salt कर्व के हिसाब से आपने मैक्सिमम Salt डाल दिया, अब गर्मी आई वो माल पतला है, उससे ज़्यादा आप गाढ़ा Salt से नहीं कर सकते। Salt से गाढ़ा करने की एक लिमिट है बस, उससे ज़्यादा आपका प्रोडक्ट गाढ़ा नहीं होगा। तो उसमें आपको ख्याल रखना है कि ये नहीं कि आपने सोचा कि पतला हो रहा है तो और Salt डाल दें, वो गाढ़ा नहीं होएगा। अब जैसे आपको अगर थोड़ा सा माल और ज़्यादा गाढ़ा कंपैरेटिवली करना है तो मैं आपको सिर्फ एक हिंट ही बता सकता हूँ, क्योंकि बाकी तो सब आपके फॉर्मूले पे डिपेंड करता है कि आपने क्या-क्या माल मिला रखा है, क्या डाल रखा है। लेकिन आप अगर SLS थोड़ा सा बढ़ा दें तो Salt सबसे ज़्यादा गाढ़ा SLS के साथ करेगा, SLES के साथ उससे थोड़ा कम करेगा। तो आप अपने फॉर्मूले में देख लें कि अगर SLS बढ़ाने की थोड़ी गुंजाइश है और आपकी कॉस्टिंग ठीक आती है, आपका माल ज़्यादा महंगा नहीं होता है, तो आप उस हिसाब से थोड़ा एडजस्टमेंट कर सकते हैं कि आप SLS थोड़ा सा बढ़ा लो, उसके साथ आप Salt और बढ़ाओगे तो माल थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा होगा पहले के मुकाबले। और गाढ़ा और पतला कभी भी इस तरह से मत देखिएगा कि वैसे ही बस डंडा घुमाया कि अब ये गाढ़ा हो रहा है हो रहा है। मैंने जो आपको viscosity test करने का तरीका बताया, बिल्कुल सिंपल, एक पाँच रुपये की सिरिंज के साथ, उससे टेस्ट करिएगा, तब आपको पता लगेगा कि दस ग्राम Salt पे इतना था, बीस ग्राम पे इतना था, पचास ग्राम पे इतना था। उसकी वीडियो आप देख सकते हैं, वो मिल जाएगी आपको viscosity चेक करने की, गाढ़ापन चेक करना। अब एक और बात आती है कि जैसे हम बहुत सारे केमिकल्स ऐसे होते हैं जिनको डालने से माल पतला हो जाता है, जिसमें सबसे ज़्यादा बड़ा केमिकल है फ्रेगरेंस, परफ्यूम। जब आप परफ्यूम, फ्रेगरेंस वगैरह डालते हैं तो माल पतला हो जाता है।
उसको रोकने के लिए क्या करना पड़ेगा? अब जब फ्रेग्रेंस जो होती है उस वो इस तरह का केमिकल कंपाउंड है, मैं इसके बारे में पूरी डिटेल वीडियो बनाऊंगा आपको कि भाई फ्रेग्रेंस का क्या काम है, कैसे काम कर रही है, क्योंकि हमारे पास सबसे महंगा केमिकल फ्रेग्रेंस है और उसी के बारे में हमें जानकारी नहीं है। बस सब लोग ये कह देते हैं बाद में मिला दो, प्रोडक्ट बन गया उसमें आप इतने एम एल परफ्यूम मिला दो, जबकि परफ्यूम बहुत एक बहुत ट्रिकी केमिकल है और सबसे महंगा केमिकल है, हमारी कॉस्टिंग एकदम बढ़ जाती है। उसके लिए एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल इसमें सिर्फ इतना बताता हूँ कि फ्रेग्रेंस जब डालते हैं तो जो हमारा Salt कर्व है जो अभी मैंने आपको समझाया था, ये शिफ्ट हो जाता है पतलेपन की तरफ। तो इसमें हमें थोड़ा सा नमक अपना कम करना पड़ेगा, लेकिन ये सब आप सैम्पलिंग में करें, पूरे बड़े लॉट में ना करें। पहले आप देख लें कि इसमें फ्रेग्रेंस हमने इतनी डाली है। उसके लिए क्या करेंगे, पहले आप माल तैयार करके फ्रेग्रेंस डाल दो, Salt उसमें बाद में पूरा करो, तो आपको पता लग जाएगा कि Salt डालने से मेरा माल कहाँ तक कितना गाढ़ा हो सकता है। तो फ्रेग्रेंस के टाइम बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि बहुत सी फ्रेग्रेंस तो ऐसी हैं, जैसे आप अगर कभी लेवेंडर वगैरह आप यूज़ करोगे तो एकदम पतला कर देती है माल को, लेमन वाली थोड़ा कम करती है, लेमन वाली फिर भी नॉर्मल चलती है। तो आपको इस तरह का भी ध्यान रखना पड़ेगा। तो टेम्परेचर का ध्यान रखना पड़ेगा, जो केमिकल पतला करते हैं उनका ध्यान रखना पड़ेगा, उस हिसाब से आपको अपना नमक एडजस्ट करना पड़ेगा। और एक ज़रूरी बात यह है दोस्तों कि नमक जो है बहुत अच्छा केमिकल है, सफाई भी करता है, अगर हमारे प्रोडक्ट में डला हुआ है तो वो सफाई भी करेगा। लेकिन उसकी एक दुर्गुण ये कह सकते हो आप, या उसका नुकसान ये है कि वो थोड़ा बहुत फोम को भी कम कर देता है। तो हमें अपने प्रोडक्ट में नमक उतना ही रखना है जितना हम थोड़ा सा ज़रूरी समझें, वो आपके हर एक के फॉर्मूले के हिसाब से है। एक बेंच मार्किंग आप ये बता कर सकते हैं, या जो की गई है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा दो परसेंट तक आप नमक रखो, जितना आपका प्रोडक्ट का है उसके हिसाब से दो परसेंट वेट के हिसाब से आप नमक रखो, उससे कम ही कम रखो, लेकिन आप उसे पहले एक सैंपल में एडजस्ट कर लो, उसके बाद आप डालो। अच्छा एक बात, जब आप नमक डालते हैं अपने माल के अंदर, जब भी वो धुंधला होना शुरू हो जाता है तो आप समझिए कि आपके प्रोडक्ट की जो लिमिट है, सैचुरेशन लेवल है, वो आने वाला है। तो उससे अगर कम आप रख सकते हैं तो रखिए, अदरवाइज आप उसे धीरे-धीरे करके पहले आप एक सॉल्यूशन में उसको टेस्ट कर लीजिए सैंपल में कि कितना नमक जाना है, क्योंकि अगर ज़्यादा आप एकदम से डालेंगे तो फिर वो टूट जाएगा, आपका माल ख़राब भी हो सकता है। अब आते हैं मेन पॉइंट पर कि भाई जो मैंने आपको बताया कि जो आप तीन गलतियां कर रहे हो वो सही कैसे होंगी। पहले, सबसे पहली गलती कि आप नमक डाल रहे हो पिसा हुआ जो ये कंपनी का पैक्ड आता है। दूसरी गलती, आप ये सूखा मिला रहे हो। तीसरी गलती कि आप पीएच एडजस्ट नहीं कर रहे। इन तीन की वजह से आपको, मैं ये नहीं कह सकता दिक्कत आ रही है, लेकिन इनकी वजह से आपका माल कहीं ना कहीं जितना बेहतर हो सकता है उतना बेहतर नहीं है। अब इनकी मैं आपको बताता हूं कि सॉल्यूशन क्या है। सबसे पहले जो आप खाने वाला नमक मिला रहे हो, पैकेट वाला, उसमें आयोडीन मिली होती है। आपको पता है कि बिना आयोडीन मिला हुआ खाने का नमक बाजार में नहीं बिक सकता। तो उसमें जब आप उसको मिला रहे हो तो उसमें जो वो आयोडीन है और वो उतना हंड्रेड परसेंट प्योर भी नहीं होता है नमक, तो जो जो आयोडीन है उसमें वो कहीं ना कहीं हमारे इस प्रोडक्ट में इंटरफेयर करती है, उसकी वजह से हमें जितना रिजल्ट मिलना चाहिए वो नहीं मिलता। दूसरा, आप जो है उसमें सूखा मिला रहे हो। आप केमी-, केमिस्ट्री में एक ये सिद्धांत है कि लाइक डिजॉल्व लाइक्स, जैसा एक जैसा समान जो जैसी रूप में वाले सम, सामान होते हैं वो एक दूसरे को जल्दी डिजॉल्व करते हैं। जैसे लिक्विड में लिक्विड मिल जाएगा, लिक्विड में सॉलिड देर में मिलेगा, लिक्विड में गैस बहुत देर में मिलेगी। तो आप क्या कर रहे हो, आपने बस सूखा नमक मिलाया और उसको थोड़ा सा स्टिरिंग कर दी। तीसरी गलती कि आपको ये नहीं पता कि भाई पीएच कितनी होनी चाहिए अगर Salt डाल रहे हैं हम तो। इनका क्या हल है? इनका हल ये है कि आप जैसे बाजार में नमक आपने देखा, एक तो ये पैकेट वाला मिलता है आयोडीन वाला, दूसरा मिलता है इंडस्ट्रियल बोरे मिलते हैं पिसे हुए जो होते हैं, लेकिन उनमें प्रॉब्लम क्या होती है, उनमें होती है बहुत ज़्यादा डस्ट, धूल मिट्टी, और उनमें मिलावट भी बहुत होती है, क्योंकि वो तो प्रोडक्ट जो होते हैं नीचे के होते हैं, जिस फैक्ट्री में चार Salt बन रहे हैं उसके बाद जितना पिसा हुआ बचा वो सब मिला के भर देते हैं। अब उसमें धूल मिट्टी है तो क्या करें भाई, आप सोच रहे होगे अब इन्होंने तो पैकेट वाले को भी मना कर दी और इसको भी मना कर दिया, तो भाई परेशान क्यों हो रहे हो, हम तो सॉल्यूशन बनाने के लिए, सॉल्यूशन बताने के लिए ही आए हैं आपके पास, आपको परेशान करने के लिए नहीं आए। सॉल्यूशन इसका है डली वाला मोटा नमक। इसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ, और जो आपको सबसे सस्ता भी पड़ेगा, आप बाजार से डली वाला नमक ले लो। डली वाला नमक सब जानते हैं, जो ये अचार वगैरह में भी डालते हैं, जानवरों के लिए भी देते हैं, वो डली वाला नमक आप लो, वो आपको ज़्यादा कम लगेगा, ज़्यादा गाढ़ा कर देगा। आप उसे एक बार ट्राई करके देख लो। दूसरी बात कि आप सूखा डाल रहे हो, उसकी उधार, उसकी जगह हल क्या करोगे आप, आप पानी में पहले उसको डिसॉल्व करिए, पहले पानी में पहले नमक को घोलिए, जितना पानी आपको फाइनल प्रोडक्ट में मिलाना है उस हिसाब से थोड़ा पानी बचा लो, उस पानी के अंदर फिर उस नमक को घोलो और फिर उस पानी को आप अपने प्रोडक्ट में मिलाओ। धीरे धीरे मिलाओ, ये नहीं कि एक साथ आपने बाल्टी से लिया या जग से लिया और पलट दिया, नहीं, आप थोड़ा सा लीजिए, धार बनाकर डालिए, साथ में स्टिरिंग करते रहिए। जितना आप धीरे धीरे डालोगे उतना उसको मिलने में आसानी होगी और आपको रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा। तीसरी चीज कि पीएच कितनी होनी चाहिए। जितने भी Salt से गाढ़े होने वाले सामान हैं, अगर आप उनकी पीएच 6 के आसपास रखेंगे, सिक्स, फाइव पॉइंट फाइव से सिक्स, सिक्स पॉइंट वन टू तक, अगर आप रखते हैं तो आपको बहुत अच्छा गाढ़ापन मिलेगा, हाथों को कोई नुकसान नहीं करेगा। लोग कहेंगे कि नहीं सात न्यूट्रल होता है, हाथ एसिडिक हो गया, ये तो छः कोई एसिडिक नहीं होता। जो हमारी स्किन होती है, जो हमारे हाथ हैं, वो उन सब के लिए भी छः सूटेबल होता है, हमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। बल्कि आप सात वाले, आप बिल्कुल सात पीएच के पानी से आप हाथ धोइए, आपके हाथ सूखे सूखे से लगने लगेंगे। अच्छा दोस्तों, नमक जब आप मिला देते हैं, salt मिला देते हैं, तो उसमें एक सबसे ज़रूरी बात और भी ध्यान रखनी है। जब आप सैम्पलिंग भी कर रहे हो या कुछ भी, तो जैसे अब अगर हमने अभी नमक मिलाया है तो ये नहीं है कि उसकी पूरी viscosity अभी आ जाएगी, कुछ देर हमें इंतज़ार करना पड़ेगा। आपने देखा भी होगा कि जितना माल आप बना के तैयार करके छोड़ते हो और पूरी रात के बाद सुबह को जब आप करते हो तब वो एक्चुअल गाढ़ा दिखाई देता है कि कितनी गाढ़ापन है। तो इसलिए इस बात का भी ध्यान रखिए कि अगर आप सैम्पलिंग कर रहे हैं, कुछ चीज़ का चेंज कर रहे हैं और नमक के बारे में स्टडी कर रहे हैं अपने सैंपल पर, तो सब कुछ मिलाने के बाद आप थोड़ी थोड़ी देर उसे रोकिएगा, ताकि जैसे हिंदी में कहते हैं ना कि वो उसमें हजम तो हो जाए, जब वो हजम हो जाएगा तब वो उसको प्रॉपर गाढ़ापन देगा। तो ये मैं आज आपको बताया कि जो इसमें बारीकियां हैं salt में, salt एक बहुत साधारण सा केमिकल है, सब सोचते हैं कि इसमें तो कुछ नहीं है, बस उठाओ मिला दो, लेकिन हम कोई चाय थोड़ी बना रहे हैं, चाय भी नहीं बनती, आप सब कुछ इकट्ठा डाल दो तो, तो चाय भी नहीं बनती सही से। हर एक चीज़ का एक प्रोसेस है, प्रोसीजर है कि आपको कहाँ पर क्या चीज़ डालनी है। आप इस तरह से करके देखिए, आपको कहीं ना कहीं फ़र्क ज़रूर मिलेगा। इसमें आपकी कॉस्टिंग थोड़ी बहुत तो कम हो ही जाएगी, भले ही चाहे नमक सस्ता है, लेकिन अगर ज़्यादा गाढ़ा हो गया और आज आप थोड़ा उससे पतला माल बेच रहे हैं, तो अगर आप पानी वानी मिलाएं, मतलब वो कॉस्टिंग आपको देखनी है अपने फॉर्मूले के हिसाब से, लेकिन कुछ ना कुछ बेहतर ज़रूर हो जाएगा, इतना मुझे विश्वास है। तो अगर आपको भी लगता है कि हाँ मैंने जो आपको सही बातें बताई हैं उससे आपका कुछ फ़ायदा हो सकता है, आप उसे करके देखिए, तो मेरा चैनल Subscribe कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, कमेंट कर दीजिए। मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा कि मेरी एक कोशिश हो रही है अपने भाइयों को बताने की। देखिए मेरा कोशिश, मेरी कोशिश है सब सिर्फ और सिर्फ यही है कि मुझे पता है कि बाज़ार, मैंने खुद देखा है कि लोग बहुत छोटी-छोटी पूंजी से काम शुरू कर रहे हैं, बड़े विश्वास के साथ काम शुरू कर रहे हैं। लोग सोचते हैं कि भाई मैं भी अपने पैरों पे खड़ा होऊंगा, मैं भी दस बीस हज़ार रुपये लगा के एक दिन अपनी अपनी कंपनी बनाऊंगा। और बहुत अच्छी बात है भाई, आज आप अपने को भी रोजगार दे रहे हैं, साथ में किसी और एक दो को भी रोजगार दे रहे हैं। तो उसमें आपको जो बहुत छोटी बारीकियां हैं आप उन्हें भी जान लेंगे तो आप अब काम को और अच्छे ढंग से कर पाएंगे। मेरा तो बस यही कहना है। Thank you दोस्तों।